जी दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं मैं सब बढ़िया होंगे। इस वीडियो में दोस्तों बात करेंगे वेस्ट इंडीज और स्कॉटलैंड के बीच में जो ICC ODI world cup qualifier का मैच नंबर तीन खेला जाएगा सुपर सिक्स का, ठीक है। इसको डिटेल में कवर करेंगे, वीडियो आपको कंप्लीट वॉच करना, बिल्कुल भी स्किप नहीं करना, ठीक है। सबसे पहले एक बात करें, वेस्ट इंडीज की जो टीम है, जिस प्रकार की टीम है वैसा परफॉर्मेंस इनसे देखने को नहीं मिला, क्योंकि नीदरलैंड्स की टीम ने भी भाई इनको पेल दिया और कोई भी छोटी टीम होती है वो भी इनको हरा के जा रही है, ठीक है। तो इस प्रकार से क्या होगा कि भाई वेस्ट इंडीज की टीम पर आप लोग अभी ज़्यादा भरोसा नहीं कर सकते, लेकिन अगर स्कॉटलैंड के साथ में कंपेयर किया जाएगा तो on the paper West Indies अपने को जरूर यहाँ पे फेवरेट देखने को मिलेगी, बट स्कॉटलैंड की टीम को भी आप लोग हल्के में नहीं लेना, क्योंकि वेस्ट इंडीज का भी परफॉर्मेंस इस ओडीआई वर्ल्ड कप क्वालिफायर के मैचेस में उतना कुछ खास देखने को नहीं मिला। तो हो सकता है इस मैच में स्कॉटलैंड की टीम भी भाई वेस्ट इंडीज को पटक के मार सकती है, ठीक है। तो कंप्लीट वीडियो देखना किस प्रकार आप लोग इस मैच में अपना एक फैंटेसी टीम कॉम्बिनेशन बनाओगे और कौन से प्लेयर्स को टीम में पिक करोगे, कैप्टनसी आपकी टीम में कौन होना चाहिए, वाइस कैप्टनसी में कौन होना चाहिए, वो सारी चीजें हम लोग आगे वीडियो में देखने वाले हैं। तो ये वीडियो आपको कंप्लीट वॉच करना है, बिल्कुल भी स्किप नहीं करना। सबसे पहले दोस्तों चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लेना। आने वाले किसी भी मैच के वीडियोज आपको मिस नहीं करनी है। वीडियो पसंद आए, वीडियो में बताई गई इन्फॉर्मेशन अगर आपको अच्छी लगे तो यार वीडियो को लाइक जरूर कर देना। वेन्यू की बात करें, हरारे स्पोर्ट्स क्लब हरारे के वेन्यू पर यह मैच आपको खेला जाता हुआ दिखेगा। उसके बाद में अगर आप लोग हमारे Telegram Channel के साथ में नहीं जुड़े हो, टेलीग्राम को आप लोग जरूर ज्वाइन कर लेना। ये हमारा Telegram Channel है, इसका जो लिंक रहेगा दोस्तों वो आपको नीचे वीडियो के comment सेक्शन में प्लस आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दोनों जगह पे मिलेगा। वहां से आप लोग टेलीग्राम के साथ में जुड़ सकते हो, क्योंकि टॉस के बाद में कोई भी अपडेट्स होती है, फाइनल टीम में लास्ट मोमेंट पे कोई भी चेंज करेंगे या फिर जिस टीम के साथ में हम लोग ज्वाइन करेंगे ना भाई, वो टीम आपको मिलेगी टॉस होने के बाद में सिर्फ Telegram Channel पर, ठीक है। तो टेलीग्राम के साथ में आपको जरूर से ज्वाइन करना है। कोई भी अपडेट होगी, फाइनल टीम जो भी रहेगी आपको Telegram Channel पर टॉस के बाद मिल जाएगी। आगे बढ़ते दोस्तों मैच की बात करते हैं, तो सबसे पहले वेन्यू आपको बता दूं, हरारे स्पोर्ट्स क्लब हरारे के वेन्यू पे ये मैच खेला जाएगा। अब तक इस वेन्यू पे ओडीआई मुकाबले देखें तो एक सौ तिरपन खेले जा चुके, जहां पे 73 मैचेस विन करे फर्स्ट बैटिंग ने और 79 मैचेस यहां पे विन करे हैं सेकंड बैटिंग ने। थोड़ा सा एडवांटेज सेकंड बैटिंग के फेवर में जरूर है, लेकिन यहाँ पे एवरेज जो स्कोर देखोगे एक सौ निन्यानवे की जगह आप लोग इसको थोड़ा सा ज्यादा कर लेना, लगभग 250 240 के आसपास आपको जो है इस वेन्यू पे एवरेज स्कोर देखने को मिल जाएगा अगर फर्स्ट बैटिंग की बात करेंगे। स्कोरिंग पैटर्न में देखोगे दोस्तों यहां से आपको एक चीज दिखेगी, 200 से कम इस वेन्यू पे 36 बार स्कोर बन चुका, लेकिन जो इंपॉर्टेंट चीज है 300 प्लस इस वेन्यू पे 16 बार स्कोर बना और 250 से 299 के बीच में 50 बार, और दोनों को अगर हम लोग ऐड करेंगे तो मतलब 66 के यानी कि छियासठ के आसपास ऐसे मैचेस मिलेंगे जिनमें 250 प्लस का स्कोर बना। अब देखो यहाँ पे दो टीम्स आपको देखने को मिलेगी, जिसमें नाम रहेगा वेस्ट इंडीज की टीम का और दूसरी जो टीम है वो है दोस्तों स्कॉटलैंड की टीम। वेस्ट इंडीज की टीम जो है ऑन the paper काफी स्ट्रॉन्ग टीम है, अगर उनका स्टार्टिंग में बैटिंग लाइनअप अच्छा काम करके जाएगा तो डेफिनेटली वेस्ट इंडीज इस वेन्यू पे 300 प्लस का स्कोर भी लगा सकती है। लेकिन अगर स्टार्टिंग में उनके विकेट जल्दी गिरते हैं, मान लीजिए 10-12 ओवर के अंदर अगर उनके दो विकेट भी गिरते हैं ना, तो फिर वेस्ट इंडीज के लिए बड़ा स्कोर करना काफी ज्यादा डिफिकल्ट हो सकता है। अब वो चीज डिपेंड करती है कि वेस्ट इंडीज की भाई देखो शुरुआत कैसी रहेगी, अगर खराब शुरुआत होगी तो शायद वो टीम 250 260 तक मैक्सिमम टू मैक्सिमम जाएगी, अदरवाइज आपको फिर वेस्ट इंडीज उतना बड़ा स्कोर करते हुए शायद ना दिखे। स्कॉटलैंड की टीम का भी कुछ इसी प्रकार का हाल आपको देखने को मिलेगा। ये टीम को भी अगर अच्छी शुरुआत मिलेगी तो डेफिनेटली स्कॉटलैंड भी एक अच्छा स्कोर कर सकती है, लेकिन उनसे मुझे उतनी ज़्यादा उम्मीदें नहीं है। और अगर यहाँ पे मान लीजिए स्कॉटलैंड पहले बल्लेबाजी भी करे और ढाई सौ रन भी अगर कर देना तो फिर तो हम लोग कहेंगे कि भाई ढाई सौ रन में भी आपको एक बढ़िया मैच जरूर देखने को मिल जाएगा। उसके बाद में बात करते हैं रिसेंट मैचेस की। यहाँ से देखोगे पिछले जो मुकाबले खेले गए इस वेन्यू पे उनमें कितना स्कोर बना भाई। लास्ट मैच हुआ था जिम्बाब्वे और यूएसए के बीच में, जिम्बाब्वे की टीम ने 408 करे, यूएसए ने 104 करे, मैच विन किया फर्स्ट बैटिंग करने वाली टीम ने। उसके बाद में सेकंड मैच जिम्बाब्वे ने दो सौ अड़सठ करे, वेस्ट इंडीज देखो 233 कर पाई और जिम्बाब्वे की टीम ने भी पटक के मारा यहाँ पे वेस्ट इंडीज की टीम को। मैच किसने विन किया भाई, फर्स्ट बैटिंग करने वाली टीम ने। थर्ड मैच में देखोगे यहाँ पे वेस्ट इंडीज ने तीन सौ उनतालीस करे, नेपाल की टीम ने दो सौ अड़तीस करे, यहाँ पे भी मैच को विन किसने किया, फर्स्ट बैटिंग करने वाली टीम ने। मतलब पिछले तीन मुकाबले जो इस वेन्यू पे खेले गए तीनों मैचेस में पहले बल्लेबाजी करने वाली टीम ने मैचेस को विन किया और जो पहले बल्लेबाजी करने वाली टीम है उसने बड़ा स्कोर भी खड़ा किया, क्योंकि पहले मैच में 408 रन बने, दूसरे मैच में दो सौ अड़सठ बने, तीसरे मैच में तीन सौ उनतालीस बने। मतलब अगर स्टार्ट बढ़िया मिलेगा फर्स्ट बैटिंग वाली टीम को तो डेफिनेटली इस वेन्यू पे एक बड़ा स्कोर लगाया जा सकता है, ठीक है। वेस्ट इंडीज इस मैच में पहले बल्लेबाजी करेगी, अगर शुरुआती झटके जल्दी नहीं मिलते तो डेफिनेटली वेस्ट इंडीज एक बड़ा स्कोर यहाँ पे खड़ा जरूर करेगी। उसके बाद में चलते हैं दोस्तों आगे हेड टू हेड मैचेस की बात करते हैं। दोनों टीम्स के बीच में तीन ही मुकाबले हुए, तीनों मैच विन किए वेस्ट इंडीज की टीम ने। ऑन द पेपर आपको बता चुका हूँ वेस्ट इंडीज फेवरेट जरूर है, लेकिन इस सीजन परफॉर्मेंस उनका उस लेवल का देखने को नहीं मिला जिस लेवल की उनकी टीम में आपको प्लेयर्स देखने को मिलेंगे। पिछले तीनों मुकाबले देख सकते हो, वेस्ट इंडीज ने पहले बल्लेबाजी करी एक सौ अट्ठानवे पे पूरी टीम ऑल आउट होकर चली गई, तो वेस्ट इंडीज का भाई यही कुछ हाल है, ठीक है। इनके ऊपर आप लोग ज्यादा भरोसा नहीं कर सकते। स्कॉटलैंड की टीम ने एक सौ पच्चीस बनाए पांच विकेट पे पैंतीस ओवर के अंदर, लेकिन डकवर्थ लुइस के चलते यहाँ पे वेस्ट इंडीज की टीम ने मैच को विन किया। सेकंड मैच स्कॉटलैंड ने एक सौ बावन करे, वेस्ट इंडीज ने देखोगे यहाँ पे एक सौ पैंसठ बना के चेज कर लिया। थर्ड मैच में स्कॉटलैंड केवल अड़सठ के स्कोर पे पूरी टीम ऑल आउट होकर चली गई और वेस्ट इंडीज की टीम ने केवल सत्तर रन बना के यहाँ पे बढ़िया चेज कर दिया। तो पिछले तीनों मुकाबले यहाँ पे विन करे हैं वेस्ट इंडीज की टीम ने। उसके बाद में आगे चलते हैं, यहाँ से बात करते हैं दोनों टीम्स की प्लेइंग इलेवन और प्लेयर के स्टैट्स के बारे में। तो वेस्ट इंडीज की टीम की बात करें, निकोलस पूरन जो कि काफ़ी अच्छी फॉर्म में है, चार मैच में दो सौ छियानवे रन से अट्ठानवे के आसपास इनका एवरेज है। साई होप रहेंगे दो चार मैच में दो सौ तिरसठ रन से पैंसठ का इनका एवरेज मिलेगा। रोस्टन चेज जो कि बैटिंग काफ़ी ज़्यादा नीचे करेंगे, चार मैच में निन्यानवे रन से। होल्डर तो भाई काम खराब करने वाला प्लेयर है, ये तो आईपीएल में भी आपने देख लिया होगा, जिस भी टीम में होता है ना उस टीम की ऐसी तैसी हो जाती है भाई, ठीक है। राजस्थान रॉयल्स की टीम में था, पूरा सत्यानाश करवा के रख दिया राजस्थान रॉयल्स की टीम का, और बहुत सारे मैचेस मेरे हिसाब से राजस्थान रॉयल्स की टीम को जेसन होल्डर ने हरवाए थे, ठीक है। तो ये तो जिस टीम में बंदा रहेगा ना वो टीम आई थिंक कभी परफॉर्म कर ही नहीं पाएगी। उसके बाद में ब्रैंडन किंग जो कि ओपनिंग करने वाले प्लेयर है, सिर्फ एक ही मैच में बढ़िया पारी इनके बल्ले से आई है, बाकी मैचेस में ये भी फ्लॉप ही है, चार मैच में एक सौ अट्ठाईस रन है। जॉनसन चार्ल्स जो कि वन डाउन बैटिंग कर रहे हैं, चार मैच में एक सौ इक्कीस, समारा ब्रुक्स एक मैच में पच्चीस रन, लेकिन ये प्लेयर काफ़ी टैलेंटेड है, टिकाऊ बल्लेबाज है, अपनी टीम में जगह दे सकते हो। मेयर्स के नाम तीन मैच में 59 रन है, कीमो पोल ने बावन करे, रोमन पोवेल उतनी अच्छी फॉर्म नहीं दिखा पाई, केवल तीन मैच में तीस रन है। तो वेस्ट इंडीज के जो मेन प्लेयर है ना वो इस सीजन उतनी अच्छी फॉर्म नहीं दिखा पाए।
उसके बाद में अगर इनके गेंदबाजी डिपार्टमेंट की बात करें तो मेयर्स के नाम तीन मैच में चार विकेट है, एल्जेरे जोसेफ के नाम आठ विकेट है, अकील हुसैन ने छह विकेट लिए, रोस्टन चेज ने पांच विकेट लिए, जेसन होल्डर ने पांच विकेट लिए, कीमो पोल ने पांच विकेट लिए और यहाँ पे रोमारियो शेफर्ड को विकेट नहीं मिला, ठीक है। रोमारियो शेफर्ड जैसे प्लेयर के आने के बाद वेस्ट इंडीज को थोड़ा सा बैटिंग में और गहराई मिली है, क्योंकि ये अच्छी बैटिंग करके जा सकते हैं। इनके जो मेन गेंदबाज रहेंगे, जो खेलेंगे एल्जेरे जोसेफ खेलेंगे, मेन गेंदबाज है, पूरे दस ओवर डाल के जाएंगे। अकील हुसैन अपने मोस्टली भैया आठ नौ ओवर तो डेफिनेटली करने वाले हैं। रोस्टन चेज कम से कम भैया सात आठ ओवर की गेंदबाजी जरूर करेंगे अगर खेलेंगे। होल्डर खेलेंगे तो आठ नौ ओवर तो भाई इनके भी कंफर्म मान के चलो, विकेट मिलेंगे तो पूरे दस भी डाल के जा सकते हैं। कीमो पोल मेन गेंदबाज है, पहले बल्ले गेंदबाजी करेगी वेस्ट इंडीज की टीम, आप लोग कीमो पोल के साथ में अपनी टीम में जरूर जा सकते हो। एक मैच में तीन विकेट भी लिए थे और उस मैच में अपने लिए डिफरेंशियल पिक भी बने थे, ठीक है। तो अगर वेस्ट इंडीज पहले गेंदबाजी करेगी, कीमो पोल को आप लोग अपनी टीम में जरूर रख सकते हो। रोमारियो शेफर्ड एक ही मैच के लिए पांच ओवर गेंदबाजी करवाई थी, तो इनके देखो गेंदबाजों का कोई भरोसा नहीं है, क्योंकि ऑप्शन इनके पास में काफी अच्छी अवेलेबल है। लेकिन बल्लेबाजी से जो प्लेयर इंपॉर्टेंट है निकलस पूरन, साई होप रहेंगे। ब्रैंडन किंग जो कि टॉप ऑर्डर के बल्लेबाज है, समारा ब्रुक्स अगर एक बार फिर इस मैच में खेलेंगे डेफिनेटली बहुत अच्छे डिफरेंशियल पिक बन के निकल सकते हैं, ध्यान रखना, क्योंकि टिकाऊ बल्लेबाज है, लंबी पारी वाला प्लेयर भाई काम कहीं ना कहीं आपके आ सकता है। उसके बाद में आगे चलते हैं, यहाँ से बात करते हैं एक बार स्कॉटलैंड की टीम के प्लेयर्स के बारे में। रिची बैरिंगटन चार मैच दो सौ सात रन है, माइकल लिस्क के नाम चार मैच में एक सौ अड़तालीस है, जो कि आपको कहीं ना कहीं गेंदबाजी डालते हुए दिखेंगे, लेकिन चार मैच में सिर्फ चौदह ओवर गेंदबाजी करवाई है, ज़्यादा ओवर नहीं डाले, एक विकेट इनके नाम है। उसके बाद में मार, मार्क वोट रहेंगे, चार मैच में एक सौ तीस रन से, गेंदबाज जो रहेंगे ना वो इंपॉर्टेंट है, लेकिन बल्लेबाजी आएगी वहां पे भी बंदा रन कर सकता है, ठीक है। और गेंदबाजी की बात करें मार्क वोट की तो चार मैच में छह विकेट इनके नाम है, अड़तीस ओवर के आसपास गेंदबाजी करवाई, ऑलमोस्ट मान लो हर मैच में अपने दस ओवर कंप्लीट ही करे हैं। बैन मकलन रहेंगे, चार मैच एक सौ पचपन रन से गेंदबाजी देखोगे चार मैच में सात विकेट, लेकिन फर्स्ट मैच में इन्होंने तीन या चार विकेट लिए थे, उसके बाद में गेंदबाजी में उतना कुछ खास इंपैक्ट इनसे देखने को नहीं मिला। सी ग्रेव्स रहेंगे, चार मैच में अट्ठानवे रन से गेंदबाजी देखोगे चार मैच में दस विकेट इनके नाम है और लास्ट मैच अपने लिए डिफरेंशियल पिक बन के निकले थे, किसी ने भी टीम में ट्राई नहीं किया, हमने ट्राई किया और एक तरफ हमें अच्छी खासी अमाउंट विन करवाई थी। सोले के नाम चार मैच में चौबीस रन से, लेकिन गेंदबाजी सेक्शन के प्लेयर है मैकब्रेड चार मैच में नब्बे, मैकोन्टिस चार मैच में चौसठ है, मुनसे के नाम एक ही मैच खिलाया पंद्रह रन से। देखो मुनसे इनकी टीम का काफी इंपॉर्टेंट प्लेयर है, लेकिन क्यों ये टीम मुनसे को टीम से बाहर रख रही है वो चीज़ अपनी समझ से तो बाहर है, ठीक है। उसके बाद में मैट क्रॉस जो कि काफी अच्छे प्लेयर है, लेकिन फॉर्म इस सीजन उतनी अच्छी नहीं है, चार मैच में केवल इक्यावन रन से नीचे आपको कुछ खास प्लेयर्स नहीं दिखेंगे। गेंदबाजी सेक्शन की बात करें मकुलन के नाम चार मैच में सात विकेट, ग्रेव्स के नाम दस विकेट, सोले के नाम छह विकेट। सोले इंपॉर्टेंट अगर स्कॉटलैंड पहले गेंदबाजी करेगी। मार्क वुड के नाम छह, स्टार मार्लो आपकी टीम में होना चाहिए। श्रेफन शरीफ तीन मैच में चार विकेट, लेकिन जिस प्रकार का गेंदबाज है उस प्रकार की परफॉर्मेंस अब तक देखने को नहीं मिली। एलेस्टर इवांस एक मैच में एक विकेट, मैकब्रेड के नाम एक विकेट है, नेल के नाम एक विकेट, माइकल लीस्क के नाम एक विकेट, जार्विस ने केवल छह ही ओवर गेंदबाजी करवाई है, उतने ज़्यादा ओवर नहीं करवाए, ठीक है। जो मेन गेंदबाज इनके रहेंगे वो रहेंगे मकल्लन, यहाँ से ग्रेव्स रहेंगे, सोले रहेंगे, मार्क वुड रहेंगे। ये चार तो स्टार मार लो गेंदबाजी सेक्शन के इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं, जहाँ पे मकल्लन एक ऐसी पिक आपको मिलेंगे जो कि बल्लेबाजी भी अच्छी करके जा सकते हैं। उसके बाद में एलेस्टर इवांस ने सात ओवर डाले, श्रेफन शरीफ लास्ट मैच नहीं खेले क्योंकि अब तक सिर्फ तीन ही मैच खेले। उसके बाद में देखोगे नीचे उतनी कुछ खास ऑप्शन नहीं है, माइकल लिस्क को ट्राई कर सकते हो, गेंदबाजी शायद थोड़ा कम करें लेकिन बल्लेबाजी से इंपॉर्टेंट जरूर हो सकते हैं। तो ये कुछ आपको स्कॉटलैंड की ऑप्शंस मिलेगी गेंदबाजी डिपार्टमेंट की। अगर बैटिंग में बात करें बैरिंगटन रहेंगे, मार्क वुड जो कि एक कॉमन पिक है भाई, ठीक है, मकल्लन रहेंगे, सी ग्रेव्स, और यहाँ से अगर मैं बात करूँ एक प्लेयर आपको मिलेगा भैया ऑलराउंडर सेक्शन का माइकल लीस्क का। ये दो ऐसे प्लेयर है जो आपको बल्लेबाजी प्लस गेंदबाजी दोनों डाल के दे सकते हैं। मैट क्रॉस इस मैच में डिफरेंशियल पिक हो सकते हैं, आप लोग अगर अपनी टीम में ट्राई करना चाहो कर सकते हो, बहुत कम सिलेक्शन आपको मिलेगा, प्लेयर काफ़ी टैलेंटेड है, बस दिक्कत वो है कि फॉर्म इस सीजन उतनी अच्छी है नहीं। पूरे स्टेट्स आपने देख लिए दोनों टीम्स के प्लेयर्स के। अभी चलेंगे अपने डेमो टीम कॉम्बिनेशन पे, डेमो टीम क्रिएट करेंगे इस मैच की, कौन कौन से प्लेयर्स को रखेंगे, किसको ड्रॉप करेंगे, कैप्टनसी किसको करेंगे, वाइस कैप्टनसी किसको करेंगे, वो सारी चीज़ें देखने वाले हैं। तो अगर आपने वीडियो को अब तक लाइक और भाई साहब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट कर लीजिए और नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लेना, आने वाले किसी भी मैच की वीडियोस आपको मिस नहीं करनी। टेलीग्राम के साथ में ज्वाइन कर लेना, लिंक आपको नीचे कमेंट सेक्शन और वीडियो को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। जो भी फाइनल टीम रहेगी जिसके साथ में ज्वाइन करेंगे, लास्ट मोमेंट पे कोई भी चेंज करूँ अपनी टीम में, आपको फाइनल टीम Telegram Channel पर जरूर से मिल जाएगी। comment सेक्शन और डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है भाई, वहां से आप लोग टेलीग्राम के साथ में ज्वाइन जरूर कर लेना।
करते हैं दोस्तों टीम सिलेक्शन की, तो विकेट कीपिंग सेक्शन में साई होप, निकोलस पूरन, दो आपको सबसे बेस्ट ऑप्शंस मिलेगी और दोनों प्लेयर्स के साथ में मैं अपनी टीम में जरूर जाऊंगा, ठीक है। उसके बाद में मैकॉन्टिस की ऑप्शन है, नीचे क्रॉस की ऑप्शन है, क्रॉस को आप लोग एज ए यूनिक अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। बैटिंग सेक्शन के अंदर आओगे, रिची बैरिंगटन चाहो लेना ले सकते हो, अच्छे प्लेयर है, टेक्निकली स्ट्रॉन्ग है, आ सकती है बड़ी पारी नो डाउट, बीच में दो चार ओवर गेंदबाजी भी कर सकते हैं, ठीक है। ब्रैडन किंग के साथ में जाऊँगा। जॉनसन चार्ल्स देखो यार हिट एंड मिस वाला प्लेयर है भाई, ये चल भी जाए ये फ्लॉप भी चला जाए, इसका कुछ नहीं कह सकते। तो अगर आप लोग अपनी टीम में रखना चाहो भाई रख सकते हो, ठीक है। समारा ब्रुक्स देखो सिलेक्शन केवल पाँच परसेंट है, लेकिन अगर ये बंदा इस मैच में खेलेगा मैं डेफिनेटली अपनी टीम में पिक करूंगा, ये ध्यान रखना, क्योंकि काफ़ी बढ़िया प्लेयर है ओडीआई मैचेस का। हो सकता है इस मैच में एक अच्छी पारी आ जाए और भाई अपने को एक तरफा विन करवा दे, ठीक है। काफ़ी अच्छा प्लेयर है, ट्राई कर सकते हो। उसके बाद में नीचे आओगे कुछ खास ऑप्शंस है नहीं। पहले मेन मेन प्लेयर्स की बात करेंगे, मकुलन के साथ में चलेंगे, होल्डर को मजबूरी है भाई लेना, क्योंकि दस ओवर गेंदबाजी कहीं ना कहीं डाल के जरूर देगा, तो यार लेना तो पड़ेगा, ठीक है। माइकल लिस्क के साथ में जा सकते हो, गेंदबाजी थोड़ी कम करवाएंगे। ग्राउज के साथ में जाऊंगा, रोस्टन चेस थोड़ा सा यूनिक पिक है, अगर एक बार फिर वेस्ट इंडीज़ का बैटिंग ऑर्डर कोलैप्स करता है तो भाई बैटिंग अगर आ जाए तो बहुत बढ़िया पिक है, लेकिन सिर्फ एज ए गेंदबाज टीम में पिक करना पड़ेगा तो शायद मैं इनको टीम से ड्रॉप कर सकता हूँ। अब वेस्ट इंडीज़ किस प्रकार बैटिंग करेगी यार वो देखो कह नहीं सकते, लेकिन अगर बल्लेबाजी आएगी तो डेफिनेटली रोस्टन चेस बहुत बढ़िया पिक है, लेकिन सिर्फ एज ए गेंदबाज पिक करना पड़े तो मेरे हिसाब से आप लोग ड्रॉप कर सकते हो। उसके बाद में मेयर्स जो कि लास्ट मैच नहीं खेले थे, उसके बाद में श्रेफन रथरफोर्ड है, सॉरी सेफर्ड रहेंगे, जो कि आप लोग अपनी टीम में अगर ट्राई करना चाहो कर सकते हो। गेंदबाजी प्लस बल्लेबाजी दोनों में ये बंदा अच्छी परफॉर्म करके दे सकता है। बॉलिंग सेक्शन के अंदर आओगे, मार्क वोट रखूंगा, यहाँ पे अल्जारे जोसेफ रहेंगे, सी सोले को ट्राई कर सकते हो, स्पेशली कब जब स्कॉटलैंड की टीम पहले गेंदबाजी करेगी। कीमो पोल रहेंगे, ट्राई करना बनता है। अकील हुसैन के साथ में जा सकते हो। फिलहाल मैं इनको थोड़ा सा ड्रॉप रखूंगा, लेकिन ये आपके लिए बल्लेबाजी से इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। देखो डिपेंड करता है कि वेस्ट इंडीज़ का टॉप ऑर्डर कोलैप्स करेगा या फिर नहीं करेगा। अगर टॉप ऑर्डर कोलैप्स करेगा, अकील हुसैन की बैटिंग आती है, आठ दस ओवर भी खेलने को मिले ना, तो फिर डेफिनेटली अकील हुसैन आपके लिए एक अच्छी यूनिक पिक हो सकते हैं, क्योंकि ये बैटिंग बहुत बढ़िया करके जा सकता है। उसके बाद में नीचे उतनी कुछ खास ऑप्शन है नहीं। अभी चलेंगे बैटिंग सेक्शन से, तो फिलहाल मैं यहाँ पे समारा ब्रुक्स के साथ में जाऊँगा। अगर आप लोगों को सेफली खेलना है तो आप लोग यहाँ पे देखो बैरिंगटन आपके पास में अच्छी ऑप्शन है, यहाँ से आप लोग माइकल लीस्क को ट्राई कर सकते हो। तो डिपेंड आपके ऊपर करता है कि आप लोग कौन से प्लेयर्स के साथ में जाओगे। फिलहाल अपना जो ग्यारह प्लेयर का टीम कॉम्बिनेशन है वो कुछ इस प्रकार बनेगा। कोई भी एक गेंदबाज आप लोग कम भी कर सकते हो स्कॉटलैंड की टीम का, चाहो यहाँ पे सोले को ड्रॉप करके आप लोग एक एक्स्ट्रा बल्लेबाज ले सकते हो, रिची बैरिंगटन, या फिर भैया अदर किसी वेस्ट इंडीज़ के प्लेयर के साथ में जा सकते हो। लेकिन ये सिर्फ एक डेमो टीम है, फाइनल जो टीम रहेगी चेंजेस होने के बाद वो आपको Telegram Channel पर मिल जाएगी, ठीक है। तो comment सेक्शन और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप लोग वहां से Telegram Channel को जरूर से ज्वाइन कर लेना। कोई भी चेंज करूंगा इस टीम में आपको टेलीग्राम पे अपडेट मिलेगी। अगर यहाँ पे स्कॉटलैंड पहले गेंदबाजी करेगी तो मैं सोले के साथ में ज़रूर जा सकता हूँ, लेकिन अगर स्कॉटलैंड पहले बल्लेबाजी करेगी तो मैं हो सकता है सोले को ड्रॉप करके फिर मैं ये चेंज कर सकता हूँ कि किसी और प्लेयर को अपनी टीम में रख लूँ, ठीक है। वो डिपेंड करेगा टॉस के ऊपर। तो यहाँ से कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी की बात आएगी, बेस्ट ऑप्शंस में देखोगे निकोलस पूरन है, साई होप है भाई, ठीक है, जेसन होल्डर ट्राई कर सकते हो क्योंकि दस ओवर की प्रॉपर गेंदबाजी मिलेगी। माइकल लीस्क, सी ग्रेव्स, ये कुछ आपके लिए बेहतर ऑप्शंस रहेगी। मार्क वोट की ऑप्शन है, लेकिन मैं फिलहाल अपनी टीम में जो कैप्टनसी रखूँगा वो यहाँ पे सी ग्रेव्स के ऊपर रखूँगा। मकुलन के साथ में जाना चाहो जा सकते हो, ये भी आपको गेंदबाजी प्लस बल्लेबाजी दोनों में अच्छा परफॉर्म करके दे सकता है, ठीक है। और फिलहाल वाइस कैप्टनसी में आप लोग यहाँ पे मार्क वोट को कर सकते हो या फिर भैया किसी अदर को कर लो। मैं फिलहाल साई होप के साथ में जाऊंगा। तो ये मेरा कुछ ग्यारह प्लेयर का आपको टीम सिलेक्शन दिखेगा। कोई भी चेंज होगा फाइनल टीम आपको टेलीग्राम पे जरूर मिलेगी टॉस होने के बाद में, तो आप लोग टेलीग्राम के साथ में ज्वाइन कर लेना। उम्मीद करता हूँ दोस्तों वीडियो आपने कंप्लीट वॉच किया होगा। भाई पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लेना। आने वाले किसी भी मैच की वीडियोस आपको मिस नहीं करनी है। मिलते हैं दोस्तों अगले मैच की वीडियो में। उम्मीद करता हूँ आप लोग इस मैच में एक बढ़िया टीम कॉम्बिनेशन बनाओगे और आपकी टीम अच्छा परफॉर्म जरूर करेगी।